नमस्कार दोस्तों, सोशलोजी के सूपर MCQ सीरीज नुमबर 86 में आपका सागत है, यह MCQ UGC NetJR of Assistant Professor PGT, GTC, DTSB, UPSC, यह अन्य शमाशाद से तमधी परिक्षाओं के लिए काफी इंपोर्टन्ट है, तो फ्रन्ट सुरू करते हैं, कोशन नुमर वन है, कि इन में से कौन सा नहीं पड़ती है, ठीक है, तो देखिए, जिस कोशन में नहीं शब्द आता है, आप पहले उसको अंडरलाइन कर लेंगे, तो आपका कोशन जो है, वो गलत होने के chances कम हो जाएंगे, ठीक है, तो पहला एक God की भावना, इससे तो कोई मतलब भी नहीं है, ठीक है, हम की भूमिका की भावना, निर्भरता की भावना, ठीक है, तो इसमें देखिए, गौड की भावना नहीं माने जाएगी, ठीक है, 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 ठीक है भरता की भरता की भाना होती है क्योंकि कुछ लोग इसमें सीनियर होते हैं कुछ जूनियर होते हैं ठीक है तो जूनियर होते हैं वो सीनियर लोगों की बातों को मानते हैं जैसे बड़े बुजूर की बातों को मानना यह सब निर्भरता की भाना के अंतर गदाता है ठीक है तो कोशन नमबर टू है कि एक प्रात्मिक समू से बना होता है एक प्रात्मिक समू किस से बना होता है लगू इकाई ठीक है प्रात्मिक समू देखिए छोटी छोटी चीजों से बना होता है तो यह समाज के सबसे लगूत्तम इकाई होती है फिर देखे कोशन नमबर थ्री है निम आथनी गिडेंस के जो नियम और साधन की बात उन्होंने की थी और उनके चैप्टर मेंने बताये हुए भी है इन्होंने सनचना को क्या माना है करता से बाहर की वस्तों नहीं माना करता को प्रमुक माना है इन्होंने और उन्होंने माना है कि समाज जितना करता पर निर्भर है करता हूँ नहीं समाज पर निर्बार है तो किसी एक विक्ति को हम महत्यपूर्ट नहीं मान सकते इसको उन्होंने पिर देखे कोशन नमर 5 है कि अल्थूजर नया विचार समप्रिशित करने के लिए कि समाज में बड़े परिवर्तन जटिल होते हैं और बढ़ते हैं किस पदगा प्रयोकिया मतलब इसमें क्या बोलना चाह रहा है किस चीज के बारे मताया है तो यह उन्होंने अति निर्धार है कि समाज में जो बड़े परिवर्तन होते हैं वो जटिल होते हैं और बहुत तेजी से बढ़ते हैं ठीक है तो निर्धारन वाद तो अलग हो गया लेकिन अत्विन निर्धारन वाद की बात कि नो ने उससे तोघला जादा ठीक है फिर देखे कोशन नमबर 7 है कि प्रधान मंत्री आवास योजना की शिरुवात कब हुई तो प्रधान मंत्री आवास योजना की शिरुवात माननी श्री प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने 1915 में की थी ठीक है फिर देखिए क्वेशन नमर एट है कि ग्रामीड आवासी ओजना की शरुवाद कब हुई थी तो ग्रामीड आवासी ओजना की शरुवाद 1957 में हुई थी फिर दिखे कुश्चन में नाइन है कि बल्देव शर्माने की सहर के मजदूरों में संतोज जनक प्रतिबदता पाई तो उन्होंने कौन से सहर के मजदूरों का अधिन किया था ये भी प्रशना सकता है ठीक है तो जिसमें भी आंसर सेम होगा और दूसरा जो कुश्चन है वो ये बन सकता है कि बल्देव शर्माने की सहर के अधिन करके मजदूरों में बहुत जादा एकता पाई ठीक है तो आहमदाबाद बल्देव शर्मा ने आहमदाबाद के मजदूरों गद्धन किया था और उन्होंने पाया कि मजदूरों बहुत जादा प्रतिपत देता है एक दूसरे के साथ मिलजूलतर कारे करने की छमता होती है फिर देखे question number 10 है कि जिस वस्तु की पूर्टी पर पूर्ण अधिकार हो तो इसे कौन सा बाजार कहेंगे तो एक अधिकार कहेंगे उसको जब किसी वस्तु पर किसी एक विक्ति संस्था द्वारा पूरी तरह से एक अधिकार कर लिया जाता है जब भी उस वस्तु को विक्री किया जाएगा तो उस संस्था के दौरा या फिर उस विक्ति के दौरा ही किया जाएगा तो इसको एक अधिकार कहेंगे ठीक है लोगों किराय कितना बढ़ाना है वो डिसाइड करेगा कैसी विवस्थाएं होंगी वो डिसाइड करेगा लग-लग चेंजेज वो करेगा ठीक है? तो एक अधिकार का मतलब होता है कि जब एक वेक्तिया संस्था का उस पर अधिकार हो जाता है और जो लोग कल 36 गड़ का पेपर देने वाले है उनका पेपर बहुत अच्छा हो और यह जो एक्जाम वो देने जा रहे है वो उनके जीवन का आखरी एक्जाम साबित हो इसके बाद पुना उन्हें पर इच्छा देने की जरूरत ना पड़े और उनका सभी का सेलेक्शन हो तो इसी विश्वास के साथ मिलते हैं फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार